साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। आज की साखी है बेटियों के सम्मान की एक कहानी। चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, शादी के बाद विदाई का समय था। प्रीति अपनी माँ से मिलने के बाद अपने पिता से लिपट कर रो रही थी। वहाँ पर मौजूद सभी लोगों की आंखों में आंसू थे। प्रीति ने घूंघट निकाला हुआ था। वो अपनी छोटी बहन के साथ सजाई गई गाड़ी के नज़दीक आ गई थी और प्रीति का दूल्हा विकास अपने खास मित्र प्रशांत से बातें कर रहा था। तो प्रशांत ने अपने दोस्त विकास को कहा कि सबसे पहले घर पहुंचते ही हम होटल चलकर अच्छा सा खाना खाएंगे, यहाँ तेरे ससुराल में खाने का मज़ा नहीं आया। तभी पास में खड़ा हुआ विकास का छोटा भाई चंदन बोल पड़ा, हाँ यार, पनीर भी कुछ ठीक नहीं था और रस मलाई में तो रस ही नहीं था। और ये बोलकर वो ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा। विकास भी पीछे नहीं रहा, वो भी बोल पड़ा, अरे हम लोग होटल चलेंगे, जो खाना है खा लेना, मुझे भी यहाँ खाने में मज़ा नहीं आया, रोटी भी गर्म नहीं थी। अपने पति के मुंह से ये शब्द सुनते ही प्रीति, जो कि घूंघट में गाड़ी में बैठने ही जा रही थी, वो वापस मुड़ी। गाड़ी के दरवाजे को उसने जोर से बंद किया। घूंघट हटाकर अपने पिता के पास पहुंची। अपने पिता का हाथ अपने हाथों में लिया और कहने लगी, मैं ससुराल नहीं जाऊंगी पिताजी, मुझे ये शादी मंजूर नहीं है। अब ये बात प्रीति ने इतनी ज़ोर से कही कि वहाँ मौजूद सभी लोग हैरान हो गए, सब नज़दीक आ गए। अब प्रीति के ससुराल वालों पर तो जैसे पहाड़ टूट पड़ा। बात क्या थी ये किसी की समझ में नहीं आ रही थी। तभी प्रीति के ससुर अशोक जी ने आगे बढ़कर प्रीति से कहा, बेटा बात क्या है, शादी तो हो गई है, विदाई का समय है, अचानक ऐसा क्या हुआ जो तुम शादी को नामंजूर कर रही हो? अब विकास की तो मानो दुनिया ही लुटने जा रही थी। वो भी प्रीति के पास आ गया और विकास के दोस्त भी। सभी लोग ये जानना चाहते थे कि आखिर ऐन वक्त पर क्या हो गया जो दुल्हन ससुराल जाने से मना कर रही है। तो प्रीति ने अपने पिता दयाशंकर का हाथ पकड़ रखा था। प्रीति ने अपने ससुर जी से कहा, पिताजी, मेरे माता पिता ने अपने सपनों को मारकर हम बहनों को पढ़ाया लिखाया और काबिल बनाया है। क्या आप जानते हैं कि एक बाप के लिए बेटी क्या मायने रखती है? आप और आपका बेटा नहीं जान सकते क्योंकि आपकी कोई बेटी नहीं है।
प्रीति रोते हुए बोले जा रही थी, आप जानते हैं मेरी शादी के लिए और शादी में बारातियों की आवभगत में कोई कमी ना रह जाए, इसीलिए मेरे पिताजी पिछले एक साल से रात को दो तीन बजे तक जागकर मेरी माँ के साथ योजना बनाते थे। खाने में क्या बनेगा, रसोईया कौन होगा। पिछले एक साल से मेरी माँ ने नई साड़ी नहीं खरीदी क्योंकि मेरी शादी में कमी ना रह जाए। दुनिया को दिखाने के लिए मेरी माँ ने अपनी बहन की साड़ी पहन रखी है और मेरे पिता की दो सौ रुपये की नई शर्ट के पीछे बनियान में सौ छेद हैं। मेरे माता पिता ने कितने सपनों को मारा होगा, ना अच्छा खाया ना अच्छा पिया, बस इनकी एक ही ख्वाहिश थी कि मेरी शादी में कोई कमी ना रह जाए। आपके बेटे को रोटी ठंडी लगी और उनके दोस्तों को पनीर में गड़बड़ लगी और मेरे देवर को तो रसमलाई में रस नहीं मिला। इनका खिलखिलाकर हंसना मेरे पिता के अभिमान को ठेस पहुंचाने के समान है। प्रीति हाँफ रही थी। प्रीति के पिता ने रोते हुए कहा, लेकिन बेटी इतनी छोटी सी बात। तो प्रीति ने पिता की बात को बीच में काटा, कहने लगी, ये छोटी सी बात नहीं है पिताजी, मेरे पति को मेरे पिता की इज्जत नहीं। रोटी क्या आपने बनाई है, रसमलाई क्या आपने बनाई, ये सब तो केटर्स का काम है। आपने दिल खोलकर और हैसियत से बढ़कर खर्चा किया है, कुछ कमी रही तो वो केटरर्स की तरफ से। आपने तो अपने दिल का टुकड़ा अपनी गुड़िया रानी को विदा कर दिया। आप कितनी रात रोएंगे क्या मुझे पता नहीं। और माँ कभी मेरे बिना घर से बाहर नहीं निकली। कल से वो अकेली बाजार जाएगी, क्या जा पाएगी? जो लोग पत्नी या बहू लेने आए हैं वो खाने में कमियां निकाल रहे हैं, मुझ में कोई कमी आपने नहीं रखी। ये बात इनकी समझ में नहीं आई। तो दयाशंकर जी ने बेटी प्रीति के सर पर हाथ फिराया, कहने लगे, अरे पगली, बात का बतंगड़ बना रही है। मुझे तुझ पर गर्व है कि तू मेरी बेटी है, लेकिन बेटा इन्हें माफ़ कर दे, तुझे मेरी कसम तो शांत हो जा। तभी विकास ने आकर दयाशंकर जी के हाथ पकड़ लिए और कहने लगा, मुझे माफ़ कर दीजिए पिताजी, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। ये कहते कहते उसका गला बैठ गया था, वो रो पड़ा। तभी अशोक जी ने आगे बढ़कर प्रीति के सर पर हाथ रखा और कहने लगे, मैं तो बहू लेने आया था, लेकिन ईश्वर तो बड़ा दयालु है, उसने मुझे बेटी दे दी और बेटी की अहमियत भी समझा दी। मुझे भगवान ने बेटी नहीं दी शायद इसीलिए कि तेरे जैसी बेटी मेरी नसीब में थी। अब बेटी इन नालायकों को माफ़ कर दे, मैं हाथ जोड़ता हूँ तेरे सामने, मेरी बेटी प्रीति मुझे लौटा दे। प्रीति के ससुर जी ने सचमुच हाथ जोड़ दिए थे और प्रीति के सामने अपना सर झुका दिया। प्रीति ने अपने ससुर जी के हाथ पकड़ लिए, कहने लगी, पिताजी प्रीति भी भावुक होकर अपने ससुर जी से लिपट गई थी और दयाशंकर जी ऐसी बेटी पाकर गौरव की अनुभूति कर रहे थे। अब प्रीति राजी खुशी अपने ससुराल रवाना हो गई थी। पीछे छोड़ गई थी आंसुओं से भीगे अपने माता पिता की आंखें, अपने पिता का वो आंगन जिस पर कल तक वो चहकती थी। आज से इस आंगन की चिड़िया उड़ गई थी किसी दूर प्रदेश में और किसी पेड़ पर अपना घरौंदा बनाएगी। साध संगत जी, ये साखी सुनाते समय हम उन व्यक्तियों के बारे में सोच रहे थे जिन्होंने बेटी को सर्वप्रथम पराया धन की संज्ञा दी होगी। बेटी माँ बाप का अभिमान और अनमोल धन होता है, पराया धन नहीं। कभी भी हम शादी में जाएं तो ध्यान रखें कि पनीर की सब्जी बनाने में एक पिता ने कितना कुछ खोया होगा और कितना खोएगा। अपना आंगन उजाड़ कर दूसरे के आंगन को महकाना कोई छोटी बात नहीं होती, इसलिए खाने में कमियां ना निकालें। बेटी की शादी में बनने वाले पनीर, रोटी या रसमलाई पकने में उतना समय लगता है जितनी लड़की की उम्र होती है। ये भोजन केवल भोजन नहीं, पिता के अरमान और जीवन का सपना होता है। बेटी की शादी में बनने वाले पकवानों में स्वाद कहीं सपनों के कुचलने के बाद आता है और उन्हें पकनों में सालों लगते हैं। इसीलिए बेटी की शादी में खाने की कद्र करें। अगर आज की ये साखी आपको अच्छी लगी हो तो कृपया इसे दूसरों से भी साझा ज़रूर करें, क्योंकि ये कदम होगा बेटियों के सम्मान के लिए। आप सभी से फिर मुलाकात होगी एक नई साखी के साथ। साध संगत जी, प्यार से कहना धन निरंकार जी।